दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से।
बिहार में इंटर पास लड़कियों को मिलेंगे पच्चीस पच्चीस हजार रुपये, नीतीश सरकार ने मंजूर किए चार सौ करोड़ रुपये। बिहार के नीतीश सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत इंटर पास लड़कियों को प्रोत्साहन राशि देने के लिए 400 करोड़ की स्वीकृति दी है। साथ ही तत्काल 132 करोड़ आवंटित भी कर दिया है। इस राशि से उन्हें वर्ष 2023-24 में प्रोत्साहन राशि का भुगतान किया जाएगा। शिक्षा विभाग के संयुक्त सचिव के अनुसार मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना अंतर्गत बिहार सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त परीक्षा बोर्डों से दो हज़ार तेईस के वार्षिक परीक्षा पास छात्राओं को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। ये प्रोत्साहन राशि सभी कोटि के अविवाहित छात्राओं को प्रति छात्रा पच्चीस पच्चीस हजार रुपये दी जाएगी। बिहार में अगले दो दिन तक आंधी और बारिश का अलर्ट, मौसम विभाग ने जारी की एडवाइजरी। बिहार में बारिश का सिस्टम लगातार सक्रिय है। मौसम विभाग ने दो मई तक राज्य में बारिश के गतिविधियों के सक्रिय रहने का पूर्वानुमान किया है। इसी दौरान राज्य भर में आंधी, गरज, तड़क, ओलावृष्टि और आकाशीय बिजली की चेतावनी जारी की गई है। बादलों की हालिया प्रवृत्ति को देखते हुए मौसम विभाग की ओर से लोगों को वज्रपात की घटनाओं से सचेत रहने की चेतावनी भी जारी की गई है। पिछले चौबीस घंटे में patna सहित तेरह जिलों में तेज आंधी पानी से जनजीवन पर असर पड़ा है। patna में तेज आंधी और ओलावृष्टि से कुछ देर तक मौसम का उग्र रूप लोगों ने देखा। vaishali, भोजपुर, rohtas, saharsa और औरंगाबाद, गोपालगंज, भभुआ और पूर्वी चंपारण में भी तेज आंधी और गरज तड़क के साथ बारिश हुई। इसी तरह गया, भागलपुर और दरभंगा में भी बूंदाबांदी की सूचना है। saharsa में पिछले 24 घंटे में वज्रपात की घटना हुई है। patna में दोपहर बाद आई आंधी और तेज हवाओं के झोंके से कई जगहों पर पेड़ भी उखड़ गए हैं। यहाँ हवा के झोंके की अधिकतम रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे रही। इसके बाद झमाझम बारिश की स्थिति patna, vaishali व अन्य जिलों में देखी गई। बारिश की वजह से अधिकतम तापमान में भारी कमी आई है। nalanda से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे नीतीश कुमार। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अगले लोकसभा चुनाव में अपने गृह क्षेत्र nalanda से चुनाव लड़ेंगे। नीतीश ने अपने चुनाव लड़ने की चर्चाओं पर कल बड़ी बात कह दी है। दरअसल दो दिन पहले ही nalanda से जेडीयू के सांसद कौशलेंद्र कुमार ने कहा था कि वे नीतीश कुमार के चुनाव लड़ने के लिए अपनी सीट छोड़ने को तैयार है। साथ ही मुख्यमंत्री नीतीश ने इस ऑफर पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। कल जब पत्रकारों ने नीतीश कुमार से सवाल पूछा कि क्या वे nalanda से चुनाव लड़ने जा रहे हैं, नीतीश कुमार ने जवाब दिया, इस सब हमको क्या करना है, आप लोग कहे अभी चिंता में हैं। आपने चुनाव लड़ने की बात पर नीतीश इतना ही प्रतिक्रिया देकर निकल गए। उन्होंने अपने चुनाव लड़ने की बात से इनकार नहीं किया। ऐसे में समझा यही जा रहा है कि नीतीश कुमार अगला लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर नीतीश कुमार लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे तो वे 20 साल बाद कोई प्रत्यक्ष चुनाव लड़ेंगे। 2004 में उन्होंने बाढ़ और nalanda लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा था।
वे बाढ़ से चुनाव हार गए थे, लेकिन nalanda से जीतकर सांसद बन गए थे। 2005 में बिहार का मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्होंने विधानसभा चुनाव लड़कर विधायक बनने के बजाय विधान परिषद में जाने का फैसला लिया। तब से वे लगातार विधान परिषद के सदस्य बनते आए हैं। बिहार में बेमौसम बारिश बनी मुसीबत, ओलावृष्टि से धान की फसल को भारी नुकसान, किसान हुए परेशान। बिहार के कई जिलों में रविवार की शाम बेमौसम हुई तेज मूसलाधार बारिश व भारी ओलावृष्टि से धान की फसल को बड़ी व अपूरणीय क्षति पहुंची है। इसके चलते धान की खड़ी हुई तैयार फसल पूरी तरह से टूटकर व मुड़कर जमीन पर आ बिछी है। इस प्राकृतिक आपदा से बड़े पैमाने पर खेतों में अपैदावार में काफी नुकसान है। आलम यह है कि ओला गिरने के बर्बाद हुई धान की फसल को देखकर अन्नदाताओं के चेहरे मुरझा गए हैं। आपको बता दें कि प्रदेश के कई इलाकों में बड़े पैमाने पर धान की खेती की जाती है। यहाँ के अन्नदाताओं का मुख्य फसल धान ही है। इसे बेचकर ही वे अगली खेती के लिए रुपए जुगाड़ करते तथा घर गृहस्थी चलाते हैं। जबकि धान की फसल ओलावृष्टि की भेंट चढ़ चुकी है, तो ऐसे में किसानों की चिंता लाजमी है। मामले में चिंता व्यक्त करते हुए क्षेत्र के अन्नदाताओं ने प्रशासन से मुआवजा राशि की मांग की है। केंद्रीय टीम को पसंद आई दरभंगा एम्स के लिए दी गई जमीन। बिहार सरकार की ओर से दरभंगा एम्स के लिए दी गई जमीन केंद्र सरकार को पसंद आई है। केंद्र के तीन सदस्यीय टीम ने सोबन में राज्य सरकार की ओर से एम्स निर्माण के लिए आवंटित जमीन का गुरुवार को निरीक्षण किया था। केंद्रीय टीम की ओर से जमीन को उपयुक्त बताने पर जल संसाधन मंत्री संजय झा ने खुशी व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि हम आशा करते हैं कि अब दरभंगा एम्स के निर्माण की दिशा में तेजी से कदम उठाए जाएंगे। जल संसाधन मंत्री संजय झा ने कहा कि दरभंगा के लिए राज्य सरकार न सिर्फ जमीन मुफ्त में दे रहा है बल्कि उसका विकास भी करवा रही है। दरभंगा एम्स के लिए आवंटित भूमि में मिट्टी भराई, समतलीकरण एवं चार दीवारी के निर्माण पर तीन सौ नौ करोड़ रुपए से कराया जा रहा है। उक्त कार्यों के लिए राज्य सरकार द्वारा टेंडर भी निकाला जा चुका है। उन्होंने कहा कि एम्स का निर्माण होने से दरभंगा शहर को एक नया विस्तार मिलेगा और इस नए क्षेत्र का तेजी से विकास होगा। बिहार में थम नहीं रहा कोरोना का रफ्तार, पिछले 24 घंटे में मिले एक सौ छत्तीस नए मरीज। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक सौ छत्तीस मरीज मिले हैं। वहीं patna में कोरोना के सबसे अधिक मरीज मिलने का सिलसिला जारी है। जांच में patna में तिरपन संक्रमित मिले हैं। वहीं गया से अट्ठाईस, purnea से ग्यारह, भागलपुर से नौ और khagaria से सात मरीज मिले हैं। अन्य जिलों में औरंगाबाद से एक, बांका से तीन, दरभंगा से एक, jehanabad से पाँच, madhepura से चार, madhubani से तीन, muzaffarpur से एक, saharsa से तीन, saran से दो, shiekhpura से एक और vaishali से एक संक्रमित मिले हैं। वह देखिए नए मरीज के साथ ही patna में सक्रिय मरीजों की संख्या तीन सौ छियानवे तक हो गई है, जबकि गया और khagaria में चौवन चौवन, भागलपुर में पैंतालीस और purnea में सक्रिय मरीजों की संख्या उनचास हो गई है। राज्य के विभिन्न संस्थान में अट्ठाईस मरीज अभी भर्ती है। हालांकि किसी मरीज को ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ी है। वहीं कोरोना मरीज की पहचान के लिए पिछले चौबीस घंटे में पैंतीस हजार आठ सौ सतासी लोगों की जांच हुई थी।
patna में फिर बदला स्कूल का समय, एक मई से साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित होंगे स्कूल। patna के सभी निजी और सरकारी स्कूलों की टाइमिंग बदल गई है। एक मई से एक बार फिर से सभी स्कूल साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित किए जाएंगे। patna के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने मौसम में सुधार को देखते हुए स्कूलों की टाइमिंग बदलने का निर्देश दिया है। एक मई से साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित करने का आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि इससे पहले डीएम ने गर्मी को देखते हुए सभी स्कूलों को दस पैंतालीस तक संचालित करने का आदेश जारी किया था। यह आदेश सोमवार यानी आज से सभी स्कूलों पर लागू हो जाएगा। डीएम के आदेश के अनुसार निर्धारित समय के बाद स्कूल खुले रहने पर कार्रवाई होगी। इसके लिए डीएम चंद्रशेखर ने जिला शिक्षा अधिकारी को निर्देश भी दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गंगा नदी पर बन रहे सबसे बड़े पुल को इसी साल चालू करने का दिया टास्क। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल अपने डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के डिपार्टमेंट पथ निर्माण विभाग के काम का निरीक्षण करने अकेले पहुंच गए। दिलचस्प बात यह है कि इस काम का सीधा संबंध तेजस्वी यादव के विधानसभा क्षेत्र का है। गंगा नदी पर कच्ची दरगाह से बिदुपुर तक बन रहे सिक्स लेन पुल की नीतीश ने कल पुल के निर्माण का निरीक्षण किया। अधिकारियों को कहा कि इसी साल के आखिर तक पुल को चालू कर दीजिए, बहुत देर हो तो अगले साल की शुरुआत तक चालू हो जाना चाहिए। पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस पुल के निर्माण में देर हो गई है, इसका हमको बहुत अफसोस है। हमने अधिकारियों को कहा कि जल्दी से जल्दी काम पूरा कर लीजिए। उसी के सिलसिले में हम यहाँ निरीक्षण करने आए हैं। नीतीश कुमार ने कहा कि कोविड के कारण दो साल का काम बाधित हुआ था, लेकिन हम चाहते हैं कि इसी साल ये पुल चालू हो जाए। अगर देरी भी हो जाती है तो अगले साल के पहले या दूसरे महीने में पुल चालू हो जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, उपेंद्र कुशवाहा की पत्नी स्नेहलता ने नीतीश की शराबबंदी का किया समर्थन। राष्ट्रीय लोक जनता दल के मुखिया उपेंद्र कुशवाहा की पत्नी स्नेहलता बिहार में शराबबंदी के मुद्दे पर उनसे अलग राह पर चल पड़ी है। कुशवाहा के उलट उनकी पत्नी ने नीतीश सरकार के शराबबंदी कानून का समर्थन किया है। nalanda के राजगीर में चल रहे रालोजद के चिंतन और प्रशिक्षण शिविर में उन्होंने कुशवाहा की पार्टी के कार्यकर्ताओं को शराबबंदी कानून को सही से लागू करने के सहयोग की करने की अपील भी की है। बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा लगातार शराबबंदी कानून पर सवाल उठाते हुए इस पर पुनर्विचार करने की मांग कर रहे हैं। आधी रात को अचानक एसकेएमसीएच पहुंचे डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा, गायब डॉक्टरों पर होगी कार्रवाई। बिहार के डिप्टी सीएम स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव शनिवार को आधी रात को muzaffarpur के एसकेएमसीएच पहुंचे। sitamarhi से patna लौटने के दौरान वह अचानक एसकेएमसीएच अस्पताल पहुंचे। इसके बाद अस्पताल परिसर में अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। इसी दौरान अस्पताल से कई डॉक्टर ड्यूटी से गायब मिले, जिसको लेकर तेजस्वी यादव एक्शन में दिखे और सख्त लहजे में कहा कि निरीक्षण के दौरान अधिकतर डॉक्टर ड्यूटी से गायब पाए गए, अब उन पर कार्रवाई होगी। उन्होंने ड्यूटी में तैनात स्वास्थ्य कर्मियों से पूछताछ करते हुए कई मरीजों से अस्पताल में मिल रही सुविधाओं के साथ भोजन व दवा के बारे में जानकारी ली।
इस दौरान उन्हें समय से डॉक्टर के नहीं पहुंचने की कई शिकायत मिली। निरीक्षण के दौरान भी इमरजेंसी सहित कई जगह पर डॉक्टर गायब मिले। इस पर उन्होंने अधीक्षक डॉक्टर दीपा सिंह को पूरी रिपोर्ट 24 घंटे के भीतर देने का आदेश दिया है। वहीं डिप्टी सीएम ने बताया कि अस्पताल में काफी कमियां मिली है। साफ सफाई से लेकर बेड तक की समस्या दिखी है। अधीक्षक को सुधारने का आदेश दिया गया है। नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, सूडान में फंसे बिहारियों को अपने खर्च पर patna लाएगी सरकार। सूडान में छिड़े गृह युद्ध में फंसे भारतीय नागरिकों को ऑपरेशन कावेरी के तहत वहां से लगातार निकाला जा रहा है। इसी बीच बिहार के लोगों के लिए CM Nitish kumar ने बड़ा निर्णय लिया है। नीतीश ने कहा कि बिहार सरकार सूडान में फंसे बिहारियों को अपने खर्च पर वापस लाएगी, जिसके बाद से लोगों को काफी राहत मिलेगी। दरअसल बिहार के CM Nitish kumar ने सूडान से भारत लौटने वाले बिहार के निवासियों को ध्यान में रखते हुए अहम फैसला लिया है। उन्होंने यह निर्णय लिया है कि सूडान से वापस आने वाले लोगों को सरकार अपने खर्च पर patna लाएगी। हालांकि बिहार सरकार सिर्फ दिल्ली और मुंबई से patna आने वाले यात्रियों को अपने पैसों पर patna लाएगी। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ऑपरेशन कावेरी के तहत सूडान में फंसे भारतीयों को स्वदेश वापस ला रही है। सूडान से लौटने वाले ऐसे भारतीय नागरिक दिल्ली और मुंबई एयरपोर्ट पर आ रहे हैं। ऐसे में बिहार सरकार ने इन दोनों जगहों से बिहार आने वाले प्रवासियों को यह राहत दी है। बिहार के उद्योग विभाग में कई पदों पर होगी नियुक्ति। बिहार में प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises योजना को प्रभावी तौर पर लागू करने के लिए उद्योग विभाग में चौवालीस प्रोफेशनल की नियुक्ति करने जा रहा है। इसके लिए उद्योग विभाग ने तेरह मई तक आवेदन मांगे हैं। दरअसल सरकार की मंशा है कि इस योजना को सफल बनाया जाए, जिसमें कुछ खास विषयों में बेहतर योग्यताधारियों की नियुक्ति की जाएगी। यह प्रोफेशनल प्रदेश के सभी जिलों में नियुक्त किए जाएंगे। उद्योग विभाग द्वारा की जा रही इस नियुक्ति के लिए आवेदन ऑनलाइन माध्यम से होगा। इच्छुक उम्मीदवार food processing dot Bihar dot com dot requirement website पर जाकर तेरह मई तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया उनतीस अप्रैल से शुरू हो चुकी है। आवेदन के दौरान किसी तरह की कोई समस्या आने पर आवेदक helpline number eight two one zero double one eight two four nine पर फोन करके मदद ले सकते हैं। बिहार में दो सौ सड़सठ करोड़ से बनेगा एसडीआरएफ मुख्यालय भवन, CM Nitish kumar ने झमाझम बारिश में किया शिलान्यास। patna के बिहाटा के दिलावरपुर में स्थित एसडीआरएफ वाहिनी मुख्यालय में अब अपना नया प्रशिक्षण भवन के अलावा कई सुविधाएं सहित नया कार्यालय बनने जा रहा है। झमाझम बारिश के बीच रविवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पच्चीस एकड़ में लगभग दो सौ सड़सठ करोड़ की लागत से बनने वाले भवन का विधिवत शिलान्यास किया। साथ ही बिहार के सत्रह जिलों में प्रथम चरण में जिला आपात अनुक्रिया सुविधा सब प्रशिक्षण केंद्र का भी शिलान्यास किया। वहीं एसडीआरएफ मुख्यालय परिसर में बन रहे स्विमिंग पूल, अधिकारियों और जवानों के रहने के लिए आवास के साथ साथ बैरक का भी मुख्यमंत्री ने शिलान्यास किया।
बिहार में मां मुंडेश्वरी धाम का दर्शन अब होगा आसान, जल्द होगा रोपवे का निर्माण। बिहार के kaimur जिले के भगवानपुर प्रखंड में स्थित पवारा पहाड़ी में मां मुंडेश्वरी धाम के दर्शन करने आने वाले भक्तों को अब ज्यादा परेशानी नहीं होगी। राज्य सरकार के द्वारा अब वहां रोपवे का निर्माण किया जा रहा है। रोपवे निर्माण को राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की स्थायी समिति की बैठक में मंजूरी मिल गई है। इस खबर के बाद अब मां के भक्तों में खुशी का माहौल है। मां का धाम जिले के पवारा पहाड़ी पर स्थित है। मां मुंडेश्वरी धाम में नवरात्रि के वक्त भक्तों की काफी भीड़ लगती है। बता दें कि वर्तमान में मां के मंदिर तक पहुंचने के लिए भक्त सीढ़ी या सड़क मार्ग का इस्तेमाल करते हैं।